Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं मोनी यादव और आज की वीडियो में हम बात करेंगे DSSSB TGT SOCIAL SCIENCE के PAPER-2 को लेकर। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि PAPER-2 में कौन-कौन से टॉपिक्स, कौन-कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप PEDAGOGY आप कैसे तैयार कर सकते हैं, PEDAGOGY से, अ, क्वेश्चंस आते हैं 15 से 20 क्वेश्चन PAPER-2 में। साथ ही आप कैसे तैयारी करें कि एक ही बार में आपका सिलेक्शन हो जाए, एक ही बार की तैयारी से। और, अ, एक बात और, DSSB ने, अ, TGT SOCIAL SCIENCE का कोई SYLLABUS जारी नहीं किया है। ऐसे में इस वीडियो में मैंने आपके लिए एक डिटेल्ड SYLLABUS तैयार करने की कोशिश की है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें। साथ ही अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं मोटा-मोटा कि SYLLABUS में, अ, कहाँ-कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डिटेल्ड SYLLABUS की बात हम आगे करेंगे। तो देखिए, हिस्ट्री से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हिस्ट्री में वर्ल्ड हिस्ट्री और इंडियन हिस्ट्री। इंडियन हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री, मिडिएवल हिस्ट्री और एंशिएंट हिस्ट्री, यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। साथ ही पॉलिटिकल साइंस या सिविक्स से क्वेश्चंस आते हैं, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और PEDAGOGY। अब हम एक बार डिटेल SYLLABUS की बात कर लेते हैं। तो देखिए, हिस्ट्री, हिस्ट्री में सबसे पहले फ्रेंच रेवोल्यूशन। मैं आपको एक बात बता दूं, जितने भी रेवोल्यूशन हैं, चाहे वो फ्रेंच रेवोल्यूशन हो या रशियन रेवोल्यूशन हो, अमेरिकन रेवोल्यूशन हो, जितने भी रेवोल्यूशंस हैं या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो रेवोल्यू-, रेवोल्यूशंस आप बहुत ज़्यादा ध्यान से करें। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन में जैसे कॉजेज, इवेंट्स, इम्पैक्ट और कॉन्सिक्वेंसेज, इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। साथ ही कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में industrial revolution, economic depression, labour and peasant class issues, growth of industry in India in twenty, twentieth century, साथ ही features of colonial society in India, ये लास्ट वाला टॉपिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, features of colonial society in India, इसको आप बहुत ध्यान से करें। फिर बात कर लेते हैं हम the revolt of 1857। Indian history में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 1857 का रिवॉल्ट, यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, ये जो 1885 से 1947 तक का जो ये टाइम पीरियड है, आप इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से करें, क्योंकि यह, ये जो टाइम पीरियड है ये इंडियन हिस्ट्री के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ से चाहे वो फैक्चुअल क्वेश्चंस हो या कंसेप्चुअल हो, यहाँ से वो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो इस टाइम पीरियड को आप बहुत ध्यान से करें। आगे देख लेते हैं और हिस्ट्री में कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। अ, रशियन रेवोल्यूशन मैंने आपको बता दिया। साथ ही देखिए, कंसेप्ट तो पूछे ही जाते हैं, कई बार आपसे फैक्ट पूछ लेते हैं। जैसे पूछ लेंगे रशियन रेवोल्यूशन कब हुआ, तो आपको पता होना चाहिए 1917। तो, अ, ये जो फैक्ट्स हैं वो डायरेक्ट पूछे जाते हैं, तो फैक्ट्स आप काफ़ी ध्यान से करें। साथ ही रशियन रेवोल्यूशन के कॉजेज, इवेंट्स, इम्पैक्ट क्या हुआ उसका रशिया और वर्ल्ड पर, और कॉन्सिक्वेंसेज। फिर rise of socialism, philosophy of Karl Marx, Karl Marx ने जितने भी, अ, अपनी फिलोसफी दी है वहाँ से क्वेश्चंस आ सकता है, ध्यान से करें आप उसको। Socialism in Europe, impact of socialism.
Rise of fascist forces in Germany and Italy, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। जर्मनी और इटली में कैसे जो फासिस्ट फोर्सेज हैं उनका राइज हुआ, उनका उदय हुआ, ये टॉपिक आप ध्यान से करें। साथ ही जो दो वर्ल्ड वॉर हैं, ठीक है, दो विश्व युद्ध, पहला विश्व युद्ध कब हुआ था? पहला विश्व युद्ध हुआ था 1914 से 1918 और दूसरा विश्व युद्ध हुआ था 1939, 1939 से 1945। विश्व युद्ध की ये डेट पहले तो याद कर लें, डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। साथ ही विश्व युद्ध में दोनों तरफ कौन-कौन से पक्ष थे, मित्र राष्ट्र, धुरी राष्ट्र, ये आपको पता होना चाहिए। तो दोनों विश्व युद्ध और उसके बाद यूनाइटेड नेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ का जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ वो आपको पता होना चाहिए इस बारे में। साथ ही एक चीज़ और, ए, जो इंडियन हिस्ट्री है तो मॉडर्न हिस्ट्री से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, नो डाउट, ठीक है। लेकिन एंशिएंट और मिडिएवल से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लेकिन एंशिएंट और मिडिएवल की अगर हम बात करें तो कंपैरेटिवली इनसे क्वेश्चंस कम आते हैं। अगर हम एंशिएंट हिस्ट्री से बात, एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हो जाते हैं, जैसे हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पा, हड़प्पन सिविलाइजेशन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एंशिएंट हिस्ट्री के लिए। साथ ही अगर हम बात करें तो जैन धर्म, बौद्ध धर्म और मुगल वंश, ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं हमारे एंशिएंट हिस्ट्री के। साथ ही मिडिएवल की अगर हम बात करें तो मिडिएवल में दिल्ली सल्तनत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ कि मॉडर्न हिस्ट्री के कंपैरिजन में एंशिएंट और मिडिएवल कम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंशिएंट से तो फिर भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, मिडिएवल से कंपेरेटिवली कम आते हैं, लेकिन फिर भी आप ज़रूर करें क्योंकि हमें नहीं पता कि क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जाएंगे, तो आप इसलिए सारी सारी चीज़ों पर ध्यान दें और सारे टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश करें। आगे हम बात कर लेते हैं ज्योग्राफी की। तो ज्योग्राफी में सबसे पहले solar system, introduction of solar system, origin of earth, यहाँ से ये ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा मोशंस ऑफ द अर्थ, इसमें बेसिक कंसेप्ट हैं जो आपको क्लियर करने हैं, जैसे rotation, revolution, occurrence of day and night, change of seasons, latitude, longitude, finding time, time कैसे निकालते हैं, टाइम जोन निकालना। फिर अर्थ का जो इंटीरियर है, crust, mantle core, continents, ocean basins, ठीक है, ड्रिफ्ट थ्योरी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। फिर प्लेट प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, earthquake, volcano, folding and faulting, ये सारी चीज़ें आप बहुत ज़्यादा ध्यान से करें, ठीक है। ये जो जितनी भी बेसिक कंसेप्ट है ना, क्वेश्चंस वहीं से ही आते हैं। फिर इंडिया को लेकर पूछ लेंगे आपसे क्वेश्चन, फिजिकल फीचर्स पूछ लेंगे इंडिया के, रिवर्स। एक चीज़ ध्यान रखें, जो भी चीज़ करें बहुत ध्यान से करें। जैसे अगर आप रिवर्स कर रहे हैं तो रिवर्स में आप डेल्टा ज़रूर करें, डेल्टा करना ना भूलें, ठीक है। फिर और आपको पढ़ना कैसे, मान लीजिए आप रिवर कर रहे हैं तो रिवर के साथ साथ आप डेल्टा करेंगे, कौन सी रिवर के पास कौन सा इंपॉर्टेंट शहर है, कौन सी सिटी है वो करेंगे, वो किस लिए फेमस है, ये चीज़ करेंगे। तो इस तरीके से आपको पढ़ना है, एक फैक्ट के साथ आपको बहुत सारे फैक्ट लेकर चलने हैं। फिर एग्रीकल्चर से भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। और ज्योग्राफी में रिसोर्स एंड डेवलपमेंट, इसमें आपसे सॉइल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट टाइप्स की सॉइल, ठीक है। रॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, rocks and minerals, forest, fisheries, distribution of major crops, wild life resources, ये सब, ठीक है। जैसे एनर्जी रिसोर्स है, अब यहाँ पे आपका करंट का भी क्वेश्चन बन जाता है, आपसे पूछ लें कि भारत के कौन से राज्य में, कौन सी जगह पे जो सोलर प्लांट है वो लगाया गया है, तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है, रेवा में लगाया गया है, ठीक है। तो फिर है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में इंडस्ट्रीज़ में आप करेंगे कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको लगाते हुए कौन सी चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, कौन से फैक्टर्स हैं जिनको ध्यान में रखकर कहीं पर फैक्ट्रीज़ लगाई जाती हैं, चाहे वो शुगर की फैक्ट्री हो, कॉटन हो, टेक्सटाइल हो, आयरन, स्टील, ये सब, ठीक है। Agents of gradation, weathering, mass wasting, running water, wind, glacier, sea waves, ये सब आप इन चीज़ों को कवर करेंगे। और भी ज्योग्राफी में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, देख लेते हैं हम आगे। जैसे क्लाइमेट, तो क्लाइमेट में आपको मानसून का पता होना चाहिए कि मानसून का ओरिजिन कैसे होता है, इंडिया में सीजन्स, सॉइल के टाइप्स और डिस्ट्रीब्यूशन, नेचुरल वेजिटेशन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए कि भारत के कौन कौन से राज्य में कौन सी जो वेजिटेशन है वो पाई जाती है, एटमॉस्फेयर और वर्ल्ड क्लाइमेट, ये सब। फिर प्रेशर की बात कर लेता हूँ तो pressure belt, wind cyclone, anti cyclone, evaporation, condensation, precipitation, इन सब के जो कंसेप्ट हैं वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। रेनफॉल और रेनफॉल के टाइप्स। फिर ओशियन या वाटर, वाटर में submarine relief, salinity, ocean waves, tides, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कोल्ड एंड हॉट स्ट्रीम्स, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से करें। एक मैप वर्क आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। आइसोथर्म्स, आइसोबार्स, आइसोहाइट्स, ये सब पता होना चाहिए। बायोस्फीयर में क्या इंपॉर्टेंट है, इकोसिस्टम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से करें। वर्ल्ड बायोम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से करें, ठीक है। तो ये था ज्योग्राफी का सिलेबस। अब बात कर लेते हैं पॉलिटिकल साइंस की। तो पॉलिटिकल साइंस में power sharing, popular struggle and movements like Nepal, Bolivia और बाकी कंट्रीज़ में, ये आपको NCERTs में बहुत अच्छे से मिल जाएगा, नाइन्थ और टेंथ की NCERTs में, ठीक है। फिर डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी का concept, salient features, local self government, elections, democracy in India and the world. Indian constitution पूछा जाता है यहाँ से क्वेश्चंस। मैंने एग्जाम्पल के तौर पर कुछ चीज़ें डाल दी हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन से बहुत सारी चीज़ें पूछी जा, जा सकती हैं, आप उसको ध्यान से करें। जैसे framing of the constitution, adoption of the constitution, working of institutions, parliament, judiciary, fundamental rights, fundamental duties, वो भी पूछ ली जाती हैं कई बार। साथ ही फेडरलिज्म से क्वेश्चंस आते हैं, democracy and diversity, political parties, elections, challenges to democracy, ये आपका है पॉलिटिकल साइंस या सिविक्स का सिलेबस। लास्ट है इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में क्या आता है, life lines of national economy, understanding disaster and hazards. Disaster और डिजास्टर मैनेजमेंट से भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, एक दो क्वेश्चंस, तो इसको भी कर लें। कंपोनेंट्स ऑफ प्रोडक्शन, इसमें क्या है कि जो इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो इंपॉर्टेंट है। पॉपुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। Poverty as a challenge, poverty line क्या होती है, पॉवर्टी, इनक्वालिटी, ये सब आप कंसेप्ट अपने क्लियर रखें।
साथ ही फूड सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी में ग्रीन रेवोल्यूशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ध्यान से करें। मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है ये आपको पता होना चाहिए। डेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो ग्रोथ और डेवलपमेंट में क्या डिफरेंस है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। साथ ही पीपीपी, परचेजिंग पावर पैरिटी क्या होता है, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो क्या है, साथ ही डेवलपमेंट से जुड़े हुए और जितने भी क्वेश्चंस हैं, जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए। Sectors of the Indian economy very important, ठीक है। इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ सेक्टर्स पूछ लेंगे, ठीक है, जैसे primary sector, secondary sector, tertiary sector, public sector, private sector, ये सब आपको आना चाहिए। स्मॉल एंड लार्ज इंडस्ट्रीज़ वगैरह। Money and credit, money and credit में इंडियन मॉनेटरी सिस्टम बहुत अच्छे से करें आप। फंक्शंस ऑफ मनी बैंक्स, ये है आपका इकोनॉमिक्स का SYLLABUS. तो अब मैंने SYLLABUS की बात तो कर दी, अब आप ध्यान से देखिए अब आपको करना क्या है। पहले तो आप SYLLABUS का स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको अपना SYLLABUS क्लियर रहे, SYLLABUS आपको टिप्स पे होना चाहिए। दूसरी चीज़, आप SYLLABUS कवर कहाँ से करेंगे, तो जितना भी मैंने आपको SYLLABUS बताया है वो सिक्स टू टेंथ की NCERT में पूरा आपका कवर हो जाएगा। मैं आपको बहुत बहुत ज़्यादा सीरियस और बहुत ज़्यादा अपना एक सजेशन देना चाहूँगी जिसको आप माने। आपको पूरा का पूरा SYLLABUS आपको कोशिश करनी है कि आप कहाँ से कवर करें, आप NCERT से कवर करें। NCERT एक बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक सोर्स है और NCERT से आपका मोस्टली हर एक टॉपिक कवर हो जाएगा अगर आप सिक्स टू टेंथ की NCERT ध्यान से करेंगे। फिर भी कुछ टॉपिक्स रह जाएं, अगर वैसे तो रहेंगे नहीं, लेकिन अगर फिर भी कुछ टॉपिक्स रह जाएँ तो आप उसके लिए कोई और बुक कंसिडर कर सकते हैं। वैसे अगर आप देखेंगे तो आपको नहीं सिक्स टू टेंथ की NCERTs में टॉपिक वाइज आपको सारे सारे जितने भी SYLLABUS है सोशल साइंस का वो मिल जाएगा। साथ ही आप अगर आपकी NCERT कंप्लीट हो जाए तो आप ल्यूसेंट ज़रूर पढ़ें सामान्य ज्ञान की। ल्यूसेंट में से डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार आ जाते हैं। साथ में D T plus B T G T social science के जो प्रीवियस क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस पेपर्स, वो बिल्कुल करना ना भूलें। और सी टेट का PAPER-2 जो सोशल साइंस के लिए होता है वो उसमें जो सोशल साइंस के जो क्वेश्चंस हैं वो करना ना भूलें। ये प्लीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ कि सिक्स टू टेंथ की जो NCERT है SYLLABUS वहीं से ही पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें PEDAGOGY की, तो PEDAGOGY के लिए आप क्या करेंगे, सी टेट का PAPER-2। बाकी PEDAGOGY की बात हम आगे भी करेंगे, लेकिन आप ध्यान रखें कि आपको सोशल साइंस का जो SYLLABUS है वो आपको कोशिश करनी है कि आप NCERT में से ही कवर करें, क्योंकि NCERT में से मैक्सिमम टॉपिक्स कवर हो जाते हैं और क्वेश्चंस डायरेक्टली NCERT से पूछे जाते हैं। मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस, बेसिस पर ये बता रही हूँ, क्योंकि आ, मैंने ऑब्जर्व किया था कि लगभग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको डायरेक्ट मिलते हैं NCERT से। साथ ही अगर हम PAPER-2 के SOURCES की बात करें PEDAGOGY के लिए, तो PEDAGOGY आपको कैसे तैयार करनी है, तो सी टेट का जो PAPER-2 होता है, ठीक है, सी टेट के PAPER-2 की आपको PEDAGOGY तैयार करनी है, ठीक है। PEDAGOGY का के लिए अगर आप सी टेट का PAPER-2 करेंगे तो PAPER-2 से काफ़ी हद तक आपकी जो PEDAGOGY है वो क्लियर हो जाएगी, आपको PEDAGOGY के क्वेश्चन सॉल्व करने आ जाएंगे, ठीक है। और आप सोशल साइंस के लिए, जो सोशल साइंस के पेपर में जो PEDAGOGY आती है ना सी टेट के PAPER-2 में, वो आप कवर करें, ठीक है। उससे उसको करने से आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आपको क्वेश्चंस सॉल्व करने भी आ जाएंगे। साथ ही आपकी जो टीचर ट्रेनिंग बुक्स है सोशल साइंस की, वहाँ से भी आप PEDAGOGY कर सकते हैं और PEDAGOGY के प्रैक्टिस सेट ज़रूर करें।
ये आप इस तरह से आप PEDAGOGY तैयार कर सकते हैं। PEDAGOGY वैसे ज़्यादा क्वेश्चंस PEDAGOGY के नहीं आते हैं, 15 से 20 क्वेश्चंस आते हैं और वो भी अप्लाइड आते हैं जिनको आप इजीली कर पाएंगे। लेकिन फिर भी एक आइडिया होना बहुत ज़रूरी है सॉल्व करने के लिए क्वेश्चंस को। और वो आइडिया कहाँ से आएगा? वो आइडिया यहाँ से आएगा। सीटेट के जो प्रीवियस पेपर्स हैं PAPER-2 के, उनको आप सॉल्व करें। जितने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपको PEDAGOGY अच्छे से करनी आ जाएगी। अब बात कर लेते हैं PREPARATION TIPS की, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले जो ज़्यादा से ज़्यादा SYLLABUS आप कोशिश करें कि NCERT से कवर करें। मैं बार-बार एक ही बात रिपीट करती हूँ कि जो NCERT है वो किसी भी चीज़ का, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का जो बेस है वो NCERT है, ठीक है। और स्पेशली TGT SOCIAL SCIENCE के लिए तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप NCERT से ही ज़्यादा से ज़्यादा SYLLABUS कवर करने की कोशिश करें। आप क्या करें, टाइम से अपना SYLLABUS कंप्लीट कर, करें और एग्ज़ाम से पहले कम से कम 2 बार अपना SYLLABUS जो है वो रिवाइज़ कर लें। 2 बार, मेरी बात ध्यान से सुने, पेपर होने से पहले 2 बार आपका SYLLABUS रिवाइज होना, हो जाना चाहिए। SYLLABUS का मतलब है SYLLABUS में जितनी चीज़ें हैं, ठीक है। प्रीवियस पेपर आपको बिल्कुल नहीं छोड़ने हैं। प्रीवियस पेपर किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, चाहे वो DSSSB TGT SOCIAL SCIENCE हो या कोई और एग्जाम हो। आपको एक टाइम टेबल बनाकर पढ़ना है। टाइम टेबल के बिना कभी भी आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर सकते, ना पढ़ाई में कंटिन्यूटी रहेगी, ठीक है। अगर आपको, आप चाहते हैं आपकी अच्छी तैयारी हो तो एक टाइम टेबल बनाएं और उसको फॉलो करें बहुत स्ट्रिक्टली और उसी के अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई करें। DSSSB के जो पेपर्स हैं वो, वो सिर्फ स्पीड और एक्यूरेसी का खेल है। उसमें अगर आपकी स्पीड है और एक्यूरेसी है तो आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे और बहुत अच्छे मार्जिन से आपका सिलेक्शन होगा। तो ध्यान रखें, स्पीड और एक्यूरेसी बनाने की कोशिश करें। वो कैसे होगा? वो ऐसे एक्यूरेसी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। स्पीड और एक्यूरेसी दोनों के लिए आप क्या करेंगे, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करेंगे या सैम्पल पेपर्स करेंगे। जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बनेगी और उतनी ज़्यादा आपकी एक्यूरेसी आएगी। क्योंकि जब जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, टेस्ट सीरीज करते हैं, उससे क्या होता है कि आपको पता लग जाता है कि आप कितना नेगेटिव क्वेश्चन आप कर रहे हैं, आपकी कितनी नेगेटिव मार्किंग हो रही है, और उस हिसाब से आप प्रैक्टिस करते करते ये जो आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो धीरे धीरे कम होती जाती है। तो पेपर में आपकी नेगेटिव मार्किंग हो, इससे अच्छा है कि प्रैक्टिस के टाइम पे ही नेगेटिव मार्किंग करा के उसको इम्प्रूव करें, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज ज़रूर ज्वाइन करें पेपर से पहले। ये थे मेरे PREPARATION TIPS जो ज़रूर आपके काम आएंगे अगर आप सीरियसली इनको फॉलो करेंगे। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके अपने सुझाव दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.